आजा रहे मोटू साइड में खड़ा हो गया आजा आजा एक तो यह वैसे न पीना देते हैं इसे उस साइड में खड़ा है अलग लगाए ले जाओ जी उसे अलग ले जाओ देख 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 महीं भाग रहा है अपना पीएगा उसका भी पीएगा भाई मानी गड़ता है यह देख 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 यह वैसे नहीं बोलेगा पर पीने चक्र में यह पहुंच जाएगा भाई देख देख सफाई का भी द्यान रखते हैं गुलिया जी सारा डश्टरों में डाल दिया जैस्यारम दोस्तों आज 29 मई बुद्वार के दिन आप सभी का फिट गुलिया व्लोग में हार्दिक सवागत है और अभी पांस बज़के दस मिन्ट हुएं तो बाकिक्षाइज आपके साथ करते हैं तो आप अमरशाद बने रही हैं और यह सूर्य बगवान क्रुंचट आपके साथ करते हैं और आपके घ्र करते हैं एह से अन्मरश जख पर आपके ठापके अन्मरश को अलापके में जञए प्राइज को रभी बटपके हैं और बहा उन्मरश को व्लापके दिए और मित्रो यह मॉर्णिंग का व्यूँ आज का अब भी टाइम हुआ है पांस बज़ के बारा मिनिट और यह जुम्बा सेशन और देखो आसमान कितना साप नज़र आ रहा है जंदर्मावी नज़र आ रहा है आपको भूबे मैंने रहा है वाजा मैंक पेड़िव और यह सर ने रस्टी सुरू कर दी है दोसो दोसो के तीन सेट लेंगे सर प्रिया मित्रो यह हमारा काडियो सेशन जिसमें साड़े चार किलोमेटर की जोगिंग दोसो दोसो के तीन सेट रसी कूद और छे हमारी अक्ट साज होती है बहुत बड़ी असर पीछे का दर से देखिए कितना सुंदर है प्रिया मित्रो काडियो सेशन को आगे बढ़ाते हुए यह हमारी चेक्ट साइज जिनमें 30-30 रिपीटिसन के तीन सेट लेने होते हैं आप भी अपने वर्काउट में सामिल करिए इसे यह पहली अक्ट साइज है और हाई निक्स यह दूसरी अक्ट साइज है थोड़ी स्पीड से करनी है 30-30 रिपीटिसन के तीन सेट लेने है परयात मातरां पानी पीना है नीद अच्छी लेनी है बाहर की बोजन से बचना है तो परणाम अच्छे मिलेंगे यह 30 रिएक्ट साइज है और आप लगातार करिए बिना छुट्टी के फिर आप रिजल्ट देखिए और काडियों में यह सर की टर्न वही 30-30 के तीन सेट लेंगे सर भी यह परयाक्ट साइज सर की यह दूसरी है और यह तीसरी प्रिया मित्रो मसल टेरेंगे अगले अक्ट साइज डिप्स तीस-τιस रिपीटिarin के तीन सेट चेस्ट को सही आकर मिलता है बजांग के अक्ट साइज होती है पॉठ्टे तीस- Eating के तीन सेट प्रिया मित्रो काडियो ससन हमारा समाप्त हो चुका है और हमारी मसल ट्रेनिंग जिसमें हमारी 4-5 अक्साइज होती है बहुती सांदार बयायाम फुल वोडी बर्काउट में आता है देशी दंड इसमें देखेंगे आप तीन आसनों का प्रोपर प्रियोग होता है और ये मसल ट्रेनिंग की 4 अक्साइज स्क्वेट वही 30-30 के 3 सेट लेने और ये सरने पेठी का साइज सुरू कर दी है 30-30 के 3 सेट लेंगे और ये पहले एक साइज है ये भी सेम 30-30 के रिपीट करने है और ये फॉर्थ 30-30 के 3 सेट लेंगे आप प्रिया मित्रो अपनी अक्साइज में आगे बढ़ते हुए ये हमारा प्रणायम सेट शुरू हो चुका है जिसमें पहला था हमारा कार्डियो दूसरी थी हमारी मसल ट्रेनिंग और तीसरी थी हमारी बैली फैट के रिए किये गए 4 व्यायाम तो ये कपाल भाती इसके भी हम 3 सेट लेते हैं बहुत बढ़ी असर तो प्रिय मित्रो प्राणायम सेट को आगे बढ़ाते हुए ये है अनुलों बिलों इसके भी हम 3 सेट लेते हैं और जैसा कि आप जानते हो हमारा जो सौफ्ट वेयर है यानि हमारे आंतरी गंग और मस्तिस्क इसको सौफ्ट रखने के लिए प्राणायम से बढ़ी है कोई भी आयाम नहीं प्रिय मित्रो प्राणायम में आगे बढ़ते हुए ये है ब्रहामरी और ब्रहामरी में जैसा कि आप जानते हो हमारा जितना भी नियूरॉन सिस्टम है जो हमारी बुद्धी को नियंतरित करता है वो सक्रिय रहता है इसमें जिससे हमारी बुद्धी बढ़ती है और याददास तेज रहती है प्रिय मित्रो आगे बढ़ते हुए ये हमारे ओम का जाप किसी भी धान परकिया में जाने से पहले सुरुवात ओम के जाप से ही होती है किसी भी करania से देखने पेकार में जापने से रहता है ःतरिते है ये हमसले आगे बुद्धी के जाच से लाटादाने में कर्कानाव लोस्ते है धलड़ते है स्सूंते है कि षिसा उते है को we got some जबज़ों कि स्केटिंग लैंकर बच्छरा गरी गया था कुर जैसे यह राम दोस्तों आज का हमारा वर्काउट समाप्थ हो चुका है और आज है 19 मई और जैसा कि आप जानते हैं 29 मई को हम मनाते हैं विश्व एवरेश्ट दिवस और ऐसा इसलिए किया जाता है कि 29 मई उनिसो त्रेपन को ही विश्व के दो विक्तियों ने एवरेश्ट पर फत्य प्राप्ति थी जिसमें एक थे एड्मंड हिलेरी न्युजिलेंड के और दूसरे से तेंजिंग सेरपा जो नेपाल और भारत दोनों की नागरिक माने जाते हैं तो 29 मई को मनाते हैं विश्व एवरेश्ट दिवस और उम्मीद करते हैं आप हमारे साथ जोड़े रहेंगे हमारे चैनल को लाइक सेर और सब्स्वाइब करेंगे धन्यवाद